नमस्कार, मैं Nibha सिंह। पंचायत चुनाव सर पर है, यानी कि जल्द ही पंचायत चुनाव करा दिए जाएँगे, इसकी घोषणा भी हो गई है। आयोग द्वारा बता दिया गया है कि 10 चरणों में चुनाव कराने हैं, लेकिन ये जो पंचायत चुनाव है वो हर साल की तरह थोड़ा सा अलग होने वाला है। लोगों को साथ ही साथ जो पदाधिकारी है, जो चुनाव करवाते हैं, सभी को इस बार कोरोना को लेकर ध्यान देने की बेहद ज़रूरत है। देखिए, द्वारा एक सख्त निर्देश दिया गया है लोगों को, अगर आप मास्क नहीं लगाते हैं तो आप पर पचास रुपए का जुर्माना लगेगा। तो आप लोग को ये ध्यान देने की बेहद ज़रूरत है। अगर आप मतदान केंद्र के पास जाते हैं या मतदान केंद्र में जाते हैं या बूथ के पास जाकर अपना जो मतदान है वो देते हैं और बिना मास्क लगाए रहते हैं तो आप पर पचास रुपए का जुर्माना लग जाएगा। तो आप ध्यान दें, अगर आप बूथ पर जा रहे हैं, आप अपना वोट देने जा रहे हैं तो मास्क लगा कर रखें। साथ ही साथ इस बार थर्मल स्क्रीनिंग की भी व्यवस्था की जाएगी, यानी कि आपका टेम्परेचर नापा जाएगा और अगर टेम्परेचर आपका ज़्यादा होगा तो आपको साइड कर दिया जाएगा और सबसे अंतिम में आपको वोट देने की अनुमति दी जाएगी। ये जो निर्णय लिया गया है इस बार बड़ा निर्णय कोरोना को देखते हुए लिया गया है। कोरोना लगातार जिस तरह से फैल रहा था, अभी फ़िलहाल बिहार में कंट्रोल हुआ है, बिहार में अभी कोरोना की स्थिति सही है, तो बिहार में जो सरकार है वो रिस्क नहीं लेना चाहती, जिसको लेकर के चुनाव आयोग ने एक बड़ा फैसला लिया है। सभी के लिए, सभी को मास्क लगाना ज़रूरी है, जो कोरोना प्रोटोकॉल है उसका पालन करना ज़रूरी है।
कोरोना वायरस के इस दौर में बिहार में पंचायत चुनाव कराना राज्य निर्वाचन आयोग के लिए बड़ी चुनौती है। यही कारण है कि राज्य निर्वाचन आयोग चुनाव की तैयारियों से लेकर मतदान और मतगणना तक कोरोना से बचाव के लिए हर स्तर पर पुख्ता इंतजाम करने में लगा है। पंचायत चुनाव में ड्यूटी करने वाले अधिकारियों और प्रत्याशियों के साथ साथ मतदाताओं को वैश्विक महामारी से बचाने के लिए विशेष एहतियात बरतने की हिदायत आयोग द्वारा दी गई है। बिना मास्क के अगर कोई मतदाता वोट देने जाता है तो उसे तत्काल पचास रुपए जुर्माना भरना पड़ेगा। मतदान केंद्रों पर चुनाव आयोग की ओर से मास्क का भी प्रबंध किया जाएगा। इसके बाद भी अगर कोई निर्देशों की अवहेलना करते पाया जाता है तो उसे आपदा प्रबंधन अधिनियम और भारतीय दंड संहिता के अनुसार उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
तो सुना आपने, जी हाँ बिल्कुल पचास रुपए का जुर्माना लगेगा, थर्मल स्क्रीनिंग की जाएगी, डिस्टेंसिंग का भी पालन होगा। तो आप सभी लोगों को ध्यान देने की बेहद ज़रूरत है। दस चरणों में चुनाव होने वाले हैं, कहाँ कहाँ किन किन जगहों पर चुनाव होंगे ये भी तो आप लोग इस चीज़ का बेहद ध्यान रखें। पंचायत चुनाव कराने का जो निर्णय है वो तो ले लिया गया है कोरोना के इस दौर में, लेकिन कोरोना प्रोटोकॉल के नियम का सभी को पालन करना बेहद ज़रूरी है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहें Nibha सिंह के साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर कर दें। धन्यवाद।